दो वर्षन तक कोरोना के कारण बाधित रहा चदरपूर का एतिहासिक मेला जल्विहार गुर्वार से शुरू होने जा रहा है दुकांदारों के लिए खास्तोर पर बहु प्रदिक्षित रहे जमेले के उधगाटन पूर्व ही दलाली और कमीशन खोरी के कई खेल हो गए बाहर से आने वाले कई दुकांदार नगरपालिका के घूस खोर और शातिर करमिचारियों के कारण लुटने को मजबूर हो गए दरसन नगरपालिका की कुछ कर्मिचारियों ने दुकानों के लिए आविंटित होने वाले प्लॉट को पहले ही इस्थानी रखसूखदारों को आविंटित कर दिया जब बाहर के दुकानदार अपनी दुकाने लगाने यहां पहुँचे तो इस्थानी धलालों ने पूर्व से अपने नाम पर आविंटित कराए इन्ही प्लॉट को बाहरी दुकानदारों को दे दिया यानि आवंटन किसी के नाम पर और दुकान कोई और खोलेगा जब बाबुजी बताइए आप रेटाइड हो चुकियों उसके बाबजुद भी यहां का पूरा ठेके के दुनियादारी कर रहे हैं ठेके दारी के हमारा कोई काम नहीं है अध्यक दौरा हमको बलाए गया था किस मेले में सायोग करा रहे हैं आपके उपर आरूप हैं कि आपने दुकाने बेकवा रहे हैं यहां नहीं हम दुकाने कोई बेकवा रहे हैं और नहीं हमारा की जीदे कोई लेना देना है नगरपालिका के दौरा मेला जल विहार के मैदान में लगबग 250 दुकाने लगवाई जा रही हैं ज्यादा तर दुकानों का आवंटन साथ गांट के चलते नगरपालिका की कुछ वर्दमान और रिटाइड हो चुके कर्मिचारियों की मिली भगत से इस थानी लोगों को कर दिया गया हर दुकान पर दस हजार से लेकर पचास हजार तक की कमीशन खोरी हुई है इस लिहाज से मेला शुरू होने के पहले ही यहां लाखों रुपे का खेल हो गया असल सवाल ये है कि नगरपालिका की कर्मिचारी आखिर बेखौफ होकर किसके इशारे पर भ्रष्टाचार करते रहे नगरपाल का अध्यक्ष जोती चौरसिया उपाध्यक्ष मिंटु पंडा इस मामले में दो दिन से चल रहे विवाद के बाद भी खामोश क्यों हैं इधर सीमों भी अपना रटा रटाया जवाब दे रहे हैं इस पर अपने दुकान लगा रहे हैं क्या हो गया है यह लोकल के आदमी है वो बथा रहे हैं यहां से आथा यह दूकान जो है कि हम अपनी दूकान लगाएंगे अपनी दूकान उखाड़ी है अपनी दूकान लगाएंगे यह दूकान लगाएंगे